नमस्कार, Dwivedi Ji ka kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे चूल्हे की मोटी roti, जो कि आग पे जला के और मोटी मोटी roti कैसे हम बनाते हैं, किस तरह से आप अपने घर पे, शहर हो या गांव हो, कहीं पे आप बना सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे हमने आटा नॉर्मल जैसे आप roti बनाते हैं ना, roti वाला आटा थोड़ा सा मुलायम हो, आप गूँथ कर रख लीजिए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने तीन लोई काट लिया है। और इससे पहले कि आप मेरे चैनल पर पहले बार आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना और बगल में बेल बटन को क्लिक कर दें ताकि आने वाली जितना भी वीडियो हम डालते हैं आप तक आसानी से पहुँच सके। अब यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, इसको थोड़ा सा बड़ा कर ले रहे हैं हाथों से। अब इन्हें हम बेल देते हैं। roti थोड़ा मोटी होनी चाहिए। मोटी वाली roti जो है ना, आप सब्जी के साथ खाएं या दाल के साथ खाएं, और खूब अच्छी वाली घी लबालब पोत दें और उसके बाद आप खाएं तो फिर पूछिए मत कि मोटी वाली roti कितनी लाजवाब लगती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने एक बेल के तैयार कर लिया है, दूसरा भी हमने इसी तरह से बेल लिया है। तो चलिए तीनों roti हमारी जो है बेल के तैयार हो गई है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं चूल्हा है, चूल्हा हमने घर पे ही बनाया है और ये कढ़ाई है, कढ़ाई में ही चूल्हा हम बनाए हैं। और इसे हम कहीं भी रख देते हैं, ना तो जलने की डर होती है ना कुछ। तवा हमारा गर्म हो गया, तीनों roti हमने इस पे डाल दिया है, देखिए आप। और थोड़ा सा हल्की आंच होनी चाहिए जब हम roti को तवे पे डालें, ज़्यादा हमें तेज़ आंच नहीं देना है, नहीं तो एकाएक जो है roti हमारी जल जाएगी। अब थोड़ा सा आप पलट पलट के देख लें, जब अच्छी तरह से पीठ के तरफ सिक जा तो आप roti को पलट दें। देखिए अभी थोड़ा सा अभी कसर है। अब देखिए इस तरह से जो है ना थोड़ा सा ब्लैक हो गया है, ब्लैक यानी ब्राउन है। अब पलट दिए हम। अब इन्हें फिर पलट पलट के हम सेक लेंगे। देखिए इस तरह से हम थोड़ी थोड़ी देर पे पलट पलट के धीमी आंच पे इस तरह सेक लें। आप चूल्हा में आंच देख सकते हैं ना, बहुत ज़्यादा नहीं है। देखिए धीमी आंच पे हम इन्हें सेक देते हैं। ये roti आप पनीर के साथ खाएं या आलू गोभी के सब्जी के साथ खाएं या दाल फ्राई के साथ खाएं, बहुत मीठी और बहुत tasty और ख़ासकर आपके हेल्थ के लिए बहुत फ़ायदेमंद है ये roti.
तो इस तरह देखिए हमने सेक के तैयार कर लिया है। देखिए आप किस तरह से हमने पीछे साइड में सेक दिया है। बिल्कुल भी धीमी आंच पे अच्छी तरह से सेक देना है और इसी साइड में हम चूल्हे के साइड में खड़ा कर देते हैं ताकि गरम-गरम रहे। और इसी पे फिर हम रोटियां डाल देते हैं। अब तवा हम उतार देते हैं। इसके बाद हम roti को सेकेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमने एक roti डाल दिया, दो roti और तीनों roti हमने एक ही बार में चूल्हे पे उला डाल दिया है। मक्के की, bajre की खासकर ठंडी में बहुत पसंद किया जाता है roti. और मोटी roti बना के आप घर पे खाइए, खिलाइए, बहुत अच्छा लगती है ये मोटी वाली roti जो है। देखिए इस तरह से कैसे फूल रही है ना, बिल्कुल बैलून के जैसे हमारी roti जो है फूल गई है। देखिए आप। और धीमी आंच है, ज़्यादा आंच हमें नहीं देना है। इस तरह से आप मीठी आंच पे सेक लें। अब देखिए कितना अच्छी जो है roti हमारी तैयार हो गई है। तो चलिए इन्हें हम निकाल देते हैं। और दूसरी वाली भी देखिए फूल रही है किस तरह से। रात का समय है, थोड़ा सा लाइटिंग की कमी है, पर आप अच्छे से देख सकते हैं। देखिए कितना लाजवाब वाली मोटी roti हमारी बन के तैयार हो गई है। देखिए तीसरी roti है, इसको भी हम साथ ही साथ सारा सेक ले रहे हैं। और ये जो हम तवा पर रखे हैं, जब ये सेक लेंगे उसके बाद हम तवा चूल्हे पे चढ़ा देंगे। देखिए भी कितना अच्छा फूल गया है, बहुत मीठी लगती है। एक बार दोस्तों ट्राई ज़रूर करें और कमेंट करें कि इस तरह से आप roti बनाएं तो आपके खाने के बाद क्या मतलब क्या अच्छा लगा आपको। देखिए कितना फूली फूली रोटियां हमारी जो है बन के तैयार हो गई है। लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा अगर ये मेरे वीडियो आपको अच्छा लगे तो। तो देखिए हमने सारा roti इस तरह से बना के रख लिया है। अब इसके ऊपर हम लगाएंगे घी। आप चाहें तो थोड़ा सा कपड़े से पोंछ सकते हैं, पर कोई ज़रूरत नहीं है।
देखिए Chulhekiroti हमारी बन के तैयार हो गई और खूब अच्छी तरह से आप घी लगा दें। उसके बाद आप किसी भी सब्जी से इंजॉय करें। तो यहाँ पे हमने पनीर की सब्ज़ी बनाया है, चूल्हे वाली पनीर की सब्ज़ी है। इसकी रेसिपी हम डाले हुए हैं, आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। तो आज हम इसी के साथ इंजॉय करेंगे। तो यहाँ पे हमने roti ले लिया है।
एहर ओहर मत रखे, पीछे की ओर से रखेंगे।
इसके बाद हम यहाँ पर रखेंगे थोड़ा सा कटा हुआ प्याज है, नींबू है।
अब एक ठो तोड़ के दिखाई।
और चलिए अब हम शुरू करते हैं खाने के लिए। क्या लाजवाब वाली roti है, देखिए आप। और ये पनीर की सब्जी क्या मस्त बनी।